नमस्कार साथियों, आप सभी लोगों की रिक्वेस्ट पर मैं आप लोगों के समक्ष एक बहुत ही इम्पोर्टेंट आर्टिकल या ऐसे को लेकर उपस्थित हुआ हूँ, जो देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर दो बार या दो पेपर सेट में 2022 में पूछा गया है। How to live a long healthy life, यानी कि एक जो लंबा हेल्दी स्वास्थ्य जीवन है वह कैसे जिएं, यह आपका तीन सौ सोलह ई जे दो हज़ार बाईस कोड में पूछा गया है। या फिर क्वेश्चन पूछा था आपसे how to make good health, यानी कि एक अच्छा स्वास्थ्य कैसे बनाएं। और यह आने के चांसेज हैं क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं इस भाग दौड़ भरी जीवन में ऐसे क्वेश्चंस का आना कंपलसरी है। तो चलिए पहली लाइन से मैं शुरुआत करता हूं। आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती है दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें और आप बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा, क्योंकि आपको आर्टिकल वह पूछे तो आर्टिकल लिखें, लेकिन मेरे हिसाब से अगर हेडिंग डाल के लिखेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो पहली हेडिंग आपके समक्ष, तो देखिए क्या दिया है इसमें, इंट्रोडक्शन यानी कि प्रस्तावना, health is the greatest wealth, यानी कि स्वास्थ्य सबसे बड़ी संपत्ति है, स्वास्थ्य सबसे बड़ी संपत्ति है। और आगे लिखेंगे an unhealthy person can enjoy neither food nor sleep, यानी कि एक अस्वस्थ व्यक्ति ना तो भोजन का और ना ही सोने का आनंद ले सकता है। यानी कि एक जो अस्वस्थ व्यक्ति है वह ना तो भोजन का और ना सोने का आनंद ले सकता है। आगे देखिए अगला सेंटेंस, एन अनहेल्दी मैन, एक अस्वस्थ व्यक्ति loses all his charms of life, एक अस्वस्थ व्यक्ति अपने जीवन के सभी चार्म, चार्म्स यानी आकर्षणों को खो देता है। उसके बाद लिखेंगे अ सिक मैन, एक बीमार व्यक्ति, can not sleep, can not even sleep soundly in spite of immense riches, यानी कि एक बीमार व्यक्ति यानी कि पर्याप्त या अधिक संपत्ति होने के बावजूद भी गहराई से या एक खर्राटेदार नींद भी नहीं ले सकता है। आगे लिखेंगे ऑन द अदर हैंड, जबकि दूसरी तरफ अ हेल्दी बैगर, एक स्वस्थ भिखारी भी स्लीप साउंडली यानी कि एक अच्छी नींद लेता है, even on the ground without being healthy, यानी कि बिना धनी हुए जमीन पर ही वह एक अच्छी नींद को लेता है। तो दोस्तों आगे देखते हैं अगली हेडिंग, इसी में एक और सेंटेंस ऐड करेंगे, सो इसीलिए we should all become healthy, इसीलिए हम सभी लोगों को स्वस्थ रहना चाहिए। तो आप अगली हेडिंग डालकर लिखेंगे इसेंशियल ऑफ गुड हेल्थ, यानी कि अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यकताएं। तो इन आवश्यकताओं में आपका पहला सेंटेंस है Good health can not be purchased even by a rich person, यानी कि अच्छे स्वास्थ्य को एक धनी व्यक्ति के द्वारा भी खरीदा नहीं जा सकता है। यानी कि जो अच्छा स्वास्थ्य है उसे एक धनी व्यक्ति के द्वारा भी खरीदा नहीं जा सकता है। उसके बाद आप आगे लिखेंगे साउंड हेल्थ रिक्वायर्स लाइट, यानी कि एक अच्छा स्वास्थ्य रिक्वायर्स आवश्यकता करता है लाइट प्रकाश की, एयर हवा की, गुड फूड अच्छे भोजन की, क्लीनलीनेस यानी साफ सफाई की, एंड एक्सरसाइज और व्यायाम की। अगर आप अच्छे स्वास्थ्य को जीना चाहते हैं तो आपको सूर्य के पर्याप्त मात्रा में प्रकाश की आवश्यकता है, पर्याप्त हवा की आवश्यकता है, अच्छे भोजन की आवश्यकता है, क्लीनलीनेस साफ सफाई की आवश्यकता है एंड एक्सरसाइज और आपको व्यायाम की आवश्यकता है। अब देखिए आपका पहला जो लाइट के लिए है तो आप लिखेंगे द सन यानी कि सूर्य इज द मेन सोर्स यानी कि मुख्य स्रोत है ऑफ लाइट यानी कि प्रकाश का, यानी कि जो सूर्य है वह प्रकाश का मुख्य स्रोत है। उसके बाद आप आगे देखें विदाउट हैविंग प्रॉपर, यहाँ प्रॉपर रहेगा, proper sunlight our body parts do not work properly, work और लिख लेना वर्क प्रॉपरली, यानी कि विदाउट हैविंग प्रॉपर सनलाइट यानी कि बिना सूर्य की पर्याप्त मात्रा को पाए our body parts do not work properly, हमारे जो शरीर के अंग हैं वह पूर्ण रूप से या पर्याप्त या उचित रूप से कार्य नहीं करते हैं। उसके बाद अगला sentence air is the basis base of our life, यानी कि जो हवा है वह हमारी जीवन का आधारशिला है। We must go for a morning walk, इसीलिए हम लोगों को एक मॉर्निंग वॉक के लिए अवश्य ही जाना चाहिए। आगे आप लिखेंगे good food gives us energy, good food अच्छा भोजन गिव्स अस हमें देता है एनर्जी यानी कि ऊर्जा, यानी कि जो अच्छा भोजन है वह हमें ऊर्जा देता है। देयरफॉर इसीलिए we should have balanced diet, इसीलिए हमें एक संतुलित आहार लेना चाहिए, इसीलिए हमें एक संतुलित आहार लेना चाहिए। Our atmosphere should be clean, यानी कि हमारा जो वातावरण है वह स्वच्छ होना चाहिए। बिकॉज क्योंकि क्लीनलीनेस मेक्स अस हेल्दी, क्योंकि जो क्लीनलीनेस साफ सफाई है वह हमें हेल्दी बनाए रखती है। तो यहीं आप फुल स्टॉप लगाएंगे, आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें। आगे देखते हैं फिर। तो चलिए अगली हेडिंग को देखते हैं। अगली हेडिंग है importance of exercise games and sports, यानी कि व्यायाम, खेल और खेलों का महत्व। तो आप इसके अंदर पहला सेंटेंस बनाएंगे Exercise can play a very important role in the maintenance of health, यानी कि एक्सरसाइज व्यायाम कैन प्ले अदा करती है या निभाती है अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल यानी कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका in the maintenance of health यानी कि स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए। बिकॉज क्योंकि it removes away many diseases, क्योंकि जो व्यायाम है वह बहुत सी बीमारियों को हटा देता है। उसके बाद आगे लिखेंगे गेम्स एंड स्पोर्ट्स, यानी कि जो गेम्स एंड स्पोर्ट्स हैं play a very important part, वह भी एक बहुत महत्वपूर्ण भाग निभाते हैं in the preservation of good health, यानी कि एक अच्छे स्वास्थ्य को सुरक्षित रखने के लिए। They help us to digest what we eat, वे हम लोगों की डाइजेस्ट पचाने में मदद करते हैं व्हाट वी ईट जो कुछ भी हम खाते हैं। यानी कि जो गेम्स एंड स्पोर्ट्स यानी कि गेम्स एंड जो स्पोर्ट्स हैं जब आप खेलते हैं तो जो खेल हैं वह हमारे पाचन तंत्र को सही रखते हैं और जो कुछ भी हम खाते हैं उसे वह पचाने में सक्षम होते हैं। If a person can not digest his food, यदि एक व्यक्ति अपने भोजन को पचा नहीं पाता है तो ही विल फॉल इल, तो वह बीमार पड़ जाएगा एंड लूज हिज वेल्थ और हेल्थ, और वह अपने स्वास्थ्य को खो देगा, एंड लूज हिज हेल्थ और वह अपने स्वास्थ्य को खो देगा। आगे देखिए अगली हेडिंग, अवॉइडेंस ऑफ इंटॉक्सिकेंट्स यानी कि नशीली चीज़ों से बचना। तो आप इसके लिए पहला सेंटेंस बनाएंगे, we should not take intoxicants such as wine, tobacco E T C, यानी हम लोगों को नशीले पदार्थ जैसे शराब, तम्बाकू ई टी सी नहीं लेने चाहिए। बिकॉज क्योंकि smoking and drinking raise our blood pressure higher, क्योंकि जो स्मोकिंग धूम्रपान एंड ड्रिंकिंग और जो शराब वगैरह हैं raise our blood pressure higher, वे हमारे रक्तचाप को अधिक ऊंचा कर देती हैं एंड कंपेल और बाध्य कर देती हैं the heart to beat faster, यानी कि हृदय को तेजी से धड़कने के लिए। अब देखते हैं इसकी अंतिम हेडिंग। तो दोस्तों अब लिखते हैं इसकी अंतिम हेडिंग जो है कॉन्क्लूजन यानी कि निष्कर्ष। तो आप लिखेंगे इसमें पहला सेंटेंस, अ साउंड हेल्थ, एक अच्छा स्वास्थ्य is the most valuable thing in life, यानी कि सबसे बहुमूल्य की चीज़ है या वस्तु है इन लाइफ यानी कि जीवन में। एक अच्छा स्वास्थ्य जीवन में सबसे बहुमूल्य वस्तु है। अ साउंड माइंड, एक अच्छा या स्वस्थ मस्तिष्क lives in a sound body, यानी कि स्वस्थ शरीर में ही निवास करता है। यानी कि एक साफ यानी कि अ साउंड माइंड यानी कि एक स्वच्छ मस्तिष्क lives in a sound body एक साफ सुथरे शरीर में ही निवास करता है। उसके बाद आप लिखेंगे इट इज़ ओनली health और यह केवल स्वास्थ्य ही है दैट ब्रिंग्स हैप्पीनेस जो खुशी को या प्रसन्नता को लाती है। और अंतिम सेंटेंस लिखेंगे आप, सो, इसीलिए we should avoid all that may prove harmful our health इसीलिए हमें उन सभी चीज़ों से बचना चाहिए जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक हो सकती हैं। आपका अंतिम सेंटेंस है जो आपके क्वेश्चंस में पूछा गया है, दस इस प्रकार से we can live a long healthy life इस प्रकार से हम एक लंबे स्वास्थ्य जीवन को जी सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों कमेंट एक बार अवश्य करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till take care, have fun, thanks for watching.